नमस्कार अतुल गोपाल प्लग इन इंडिया से और ये है प्योर एवी का इट्राइंस नियो और ये है आम आदमी का पेट्रोल स्कूटर तो भारत पर्ष को एलेक्ट्रिक गाड़ियों से क्या फाइदे होने वाले हैं इसकी जानकारी आज हम पता करेंगे ये है आपके पेट्रोल की गाड़ी जिसमें एक इंजिन है जो पेट्रोल पे चल रहा है और जिसमें एक एक एग्जास्ट है जो कि कई कई चीज़े निकाल रहा है आपकी कार्बन डायॉक्साइड निकाल रहा है जिसके वज़े से धर्ती गरम हो रही है आपका कार्बन मोनो औक्साइड निकाल रहा है अगर आपने बंद कमरे में इस गाड़ी को रख ली तो आपका कारबन मोनोक्साइड आपके बलड में जा करके आपको मार देगा और साथ में जो पेट्रोल पूरी तरह से जलता नहीं है उसका जो थोटे मोटे कारबन के टुकड़े रह जाते हैं उसमें जो कि आपके हवा में जाकर कि आपके फेफडों में बस जाते हैं जिसके वज़े से आपको पता है कि लंग्स के बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो सकते है और यह है आपकी बैटरी वाली गाड़ी जिसमें एक्जॉस्ट है ही नहीं जिसमें आप सिर्फ बिजली अंदर डाल रहे हैं और मोटर को घुमा रहे हैं बैटरी का चार्ज खतम हो गया आप ने फिर से बिजली को कनेक्ट किया और फिर से मोटर को चार्ज किया तो सिग्रेट के पैकेट पे आपका एक स्लोगन लिखा रहता है कि सिग्रेट पीना आपके सिहत के लिए हानिकारक है पेट्रोल के स्कीटर पे ऐसी वार्निंग क्यों नहीं लगाई जाते चुकि इसका भी चलाना आपके सिहत के लिए हानिकारक है तो यह है आपके जंगल की हवा और यह है आपका सिगरेट का धुआ पेट्रोल बनाने वाले मैनेफेक्टरल्स का यह एक एलिगेशन है एलेक्ट्रिक स्कूटरों पे कि भाईया बिजली कहां से आपकी बन रही है वो तो कोईले से जला करके आपकी बन रही है और कोईला जलाना में प्रदूशन ज़्यादा होता है कंपेट तो पेट्रोल जलाना लेकिन यह गलत कह रहे है क्योंकि एक पूरा रिसर्च आपका इंडिकेट कर रहा है साइन्टिफिक रिसर्च जो हुआ है कि अगर आपकी गाड़ी कोईले के बनाए हुए बिजली से चल रही है तो भी पेट्रोल के गाड़ी से कम पलुशन क्रियेट कर रही है ठीक है दूसरा जो यह लोग आपको नहीं बता रहे हैं कि आज के दिन में भारत की 40 प्रतिशत बिजली रिन्योबल सोर्सेस याने कि हाइड्रो एलेक्टरिसिटी विंड सोलर से आ रही है इन फैक पिछले पांट सालों में कोई भी नाया कोईले का प्लांट नहीं आ है जो भी इनर्जी का एडिशन हो रहा है वो सारा का सारा रिन्योबल हो रहा है मतलब की सिच्वेशन और है वो और भी ज्यादा क्लीन होते जाएगी साफ सुत्री होते जाएगी प्रदूशन का नुकसा नहीं करेगी और अगर आप लोग को परियावन की इतनी फिकर है और आप गैरंटी के साथ कहना चाहते है कि मेरे स्कूटर में कोई तेल या फॉसल फ्यूल का प्रदूशन न देश को बचाईए अगली गाड़ी खरीद करके अपनी सेहत को बचाईए आने वाले पीडियों की सेहत बचाईए और आज ही एलेक्ट्रिक की शुरुबात कीजिए और एक चीज जो आप लोग को ध्यान में आता है और शायद बिजली वाली गाड़ी चलाने के बाद ही ध्यान आए कि हम एकदम शांत वातावरन में हैं और अब हम आपको सुनाएंगे कि पक्षियों की आवाज से कितनी ज्यादा इस गाड़ी की आवाज है ठीक है देश मर रहा है दुनिया मर रही है इसको बंद कीजिए अब हम एलेक्ट्रिक गाड़ी की तरफ आते हैं गाड़ी शुरू हो गई कोई आवाज नहीं हलकी से एक मोटर की सुनेरी आवाज और पस जंगल में मंगल आपने एक गाड़ी के आवाज सुनी पूना जैसे शेहर में लाखो गाड़िया हैं देश में करोड़ों गाड़िया हैं रोज आवाज है किये जा रही है लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ाए जा रही है अब आपके पास एक चॉइस है कि इस प्रोडूशन के इस आवाज के एक प्रॉब्लम को आप एक सुलूशन दे सकते हैं एलेक्ट्रिक लीजिए देश को बचाईए और देश की जो एकोनोमी है हमारी जिसमें आज के दिन में आपका जो इंपोर्ट का बेल है उसके सबसे बड़ा जो कंपोनेंट है वो है आपका क्रूड आयल टेल तो आप जितनी गाडियां चला रही है बाकी दूसरे देशों को आप फाइदा दिला रहे हो बनिस्पद ये कि जो बिजली है वो आपकी सारे मेड इन इंडिया है और जितना चाहे हम उसका प्रॉडक्शन बड़ा सकते है बिजली का तेल का हम लोग प्रड़क्शन नहीं तेल का इनफैक्ट भारत के अंदर का जो प्रडक्शन है वो नीचे गिर रहा है देश के एकोनोमी के हित में ये रहेगा कि जो भी लोग आज पेट्रोल की गाडिया चला रहे हैं चाहे स्कूटर हो चाहे मोटर साइकल हो चाहे कार हो चाहे बस हो वो बैटरी और एलेक्ट्रि प्रोल है उसको आप इंपोर्ट कर रहे हो और उसका इंपोर्ट को आप सिर्फ सब्स्टिट्यूट कर रहे हो लीथियम के इंपोर्ट के साथ में क्योंकि आज की दिन में इंडिया में लीथियम का प्रोडक्शन ना के बराबर है लेकिन फरक कितना है कि आपकी गाड़ी ज जब इसकी गाड़ी की लाइफ खत्म हो जाएगी तो इसमें से काफी सारा लीथियम आपका रीसाइकल हो जाएगा और आगे चल करके जो नई टेक्नॉलिज जो रही हैं अगर आप पेट्रोल स्कूटर चला रहे हैं तो आप शायद पांच साल में डेड़ दो हजार लीटर पेट्रोल पी जाएंगे अगर आपके बस गाड़ी है तो उसको पांच गुना यानि कि दस हजार लीटर की आपकी खबत होगी इसमें लगता है यह वाले स्कूटर में मात छे सो ग्राम लीथियम का इस्तामाल हुआ है नेक्सवन जैसे एलेक्ट्रिक गाड़ी में कुछ किलोग्राम होगा लेकिन पूरे जिंदगी के लिए ऐसानी कि हर महीने आप उसको बल रहे हो परियावरन का जो नुकसान हो रहा है दस हजार या दो हजार लीटर से वो छे सो ग्राम और दो किलोग्राम के कंपेरिशन तो बहुत जाबा है आज के दिन में दूसरा एक जो निंदा की जाती है इवी इंडस्री की कि सब कुछ चाइना से आ रहा है इंडिया में कुछ नहीं बन रहा है शायद लोग नहीं जानते हैं कि इंडिया वर्ल्ड का सबसे भ्लें है आज के दिन में इंडिया में वो शत्प्रतिशत मेड इंडिया है उसमें चाइणा का आजकी दिन आल्बूस्ट ना के बराबर चीज़े लग रही है तो आज के दिन में जो बैटरी है उसका पूरा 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 पैक का मैनेफक्टरिंग इंडिया में हो रहा है इसकी चैसी लुध्याना से आ रही है इसकी मोटर की बातचीच चल रही है तो लोकलाइजेशन बड़ी जल्दी पेस पे पिकप कर रहा है और आने वाने चार पा तो पेट्रोल की गाड़ी में आवास, वाइब्रेशन, राइड कमफर्ट नाम की कुछ चीज़ है नहीं है एक बार आप अलेक्ट्रिक चलाएंगे तो आपको फरक पता चलेगा पेट्रोल की जो गाड़िया रहती है उसमें आपको जो टॉर्क मिलता है वो करीब इंजिन क के 2000-3000 RPM के स्पीड पे सबसे ज़्यादा मिलता है इसलिए आपको एक्सेलेटर दबाना पड़ते हो दीरे दीरे गाड़ी आगे हिलती है दस साल एलेक्ट्रिक गाड़िया चलाने के बाद जब मैं पेट्रोल की गाड़ी चलाता हूँ तो हड़िया हिल जाती है एलेक्ट्रिक गाड़ी नो नाइज कोई नाइज नहीं कोई बाइबरेशन नहीं चलाने का मजा लुफ्ट है ठीक है तो एक बार आपने इसको एक्सपीरेंस कर लिया तो आप आप आपस पे टोलते नहीं जाएगे एलेक्ट्रिक गाड़ी का जो टॉर्क है वो जीरो टॉर्क जीरो स्पीड पे मिल रहा है आपको दो हजार तीन हजार आर्पेम पे इंजिन को चलाने की जुरूत नहीं पड़ती है वो टॉर्क लाइज हमने देखा कि आपका एक डिसीजन पेट्रोल से एलेक्ट्रिक स्विच करने के लिए कैसे आपके सिहत के लिए अच्छा है परियावरन के सिहत के लिए अच्छा है और देश के सिहत के लिए अच्छा है